ये तो अब सभी को पता होगा कि सभी के अपने अपने लकी चार्म्स होते हैं। इनमें ये दोनों सितारे अपने लग्की चार्म के बारे में बात करते और उनसे जुड़े अपने एक्सपीरियंस को शेयर करते हुए दिखाई दे रहे हैं रंबीर ने वीडियो में बताया कि स्कूल के समय उनका लग्की चार्म मेल्ट रख होता था जिसे देखने के बाद वो अपने फिंगर्स क्रॉस कर लेते थे और उसे तब तक नहीं खोलते थे जब तक उन्हें रास्ते में तीन ब्लैक कार नहीं देख जाती एक्टर ननी बताया कि इससे उनकी हर विश्पूरी हो जाती थी जब इस तरीके से उनकी विश्पूरी होना रुक गई तो उन्होंने freezingers cross करना चोड़ दिया इसके बाद उन्होंने अपने रिखी चाहन के बारे में बताया या फिर आठ नमबर का शेप भी इसका कारण हो सकता है नमबर के बारे में बात करते हुए कहा कि वो जब भी किसी महत्वपून इवेंट, मीटिंग या फिल्म के लिए जाते हैं तो अगर उन्हें नास्ते में ऐसी कारे दिखती है जिनकी नमबर प्लेट पर लिके नमबर कार्ड टोटल करने पर आठ होता है तो वो माल लेते हैं कि जिस काम के लिए जा रहे हैं वो उसमें सबल हो जाएंगे वहीं आलिया भट ने अपने वीडियो के शुरुआत में साफ किया है कि उनका लगी चाम थोड़ा सा जीब है उन्होंने बताया कि उन्हें जब भी कुछ चाही होता है तो वो अपने बात्रूम में मिरर के सामने उसके बारे में एक्ट कर दिया है जिसके बाद चीजें सच हो जाती हैं उन्होंने उधारन देते हुए ये कहा कि मान लेजिए कि उन्हें आसकर चाहें तो वो बात्रूम में मिरर के सामने ऐसे एक्ट करेंगे जैसे उन्होंने अवार्ड जीत लिया है और उसके लिए वो स्पिच दे रही है उन्होंने कहा कि इस तरह वो यूनिवर्स में एनरजी भेचती है ताकि उनकी विश पूरी हो इन स्टार्स का ये वीडियो फिल्म दजोया फैक्टर के प्रमोशन से जुड़ा हुआ है जिसमें सोनम कबूर एक ऐसी लड़की का किरदार निभा रही है जिसे इंडियन क्रिकेट टीम का लखी चार्म माना जाता है ये मूवी 20 सितंबर को सिनेमा घरों में रिलीज होगी